कि आने वाले ट्रेडिंग सेशन में crude oil में क्या मूवमेंट देखने को मिलेगा। अभी लाइव मार्केट में ट्रेडिंग सेशन में 7160 के आसपास अभी लाइव ट्रेडिंग हो रहा है। तो ये जो एनालिसिस कर रहा हूँ ये क्रूड मेगा के ऊपर कर रहा हूँ और साथ में साथ यहाँ पे डॉलर्स का भी एनालिसिस करेंगे। फर्स्ट टाइम विजिट करें, कोशिश करें चैनल को सब्सक्राइब करने की और डेली बेस के ऊपर इंट्राडे लेवल चाहिए तो टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करें। One of the best analysis एकदम फ्री प्रोवाइड कराता हूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ में साथ इंट्राडे सेटअप नहीं बैठता तो मैं होल्डिंग का भी एनालिसिस बताता हूँ। काफ़ी लोग होल्डिंग बेस्ड ट्रेडिंग करना पसंद करते हैं, तो दो से लेकर तीन हफ्ते में कोई टारगेट आता है, कम से कम सौ से लेके तीन सौ पॉइंट के टारगेट और दो तीन दिन में भी आपको मिल जाते हैं। लास्ट वाले 6800 के आसपास एक लो किया था, था वहाँ पे एक बाइंग का लेवल दिया था। वो बाइंग का लेवल्स मैंने ऑलरेडी यूट्यूब चैनल के ऊपर भी बताया था, उसी के ऊपर मैंने एक लेवल दिया था और लगभग लगभग वो टारगेट 400 प्लस टारगेट 400 प्लस पॉइंट यहाँ पे आपको टारगेट होते हुए देखने को मिल चुका है। तो ऐसे एनालिसिस मैं टेलीग्राम पे प्रोवाइड कराता हूँ, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। या आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करने में किसी कोई भी इशू आ रहा है तो nine seven nine seven double seven three two one nine इसके ऊपर मुझे व्हाट्सअप भी कर सकते हो। अभी live closing live trading session में लगभग लगभग ट्वेंटी पॉइंट के आसपास अभी गिरावट नजर आ रहा है, लगभग लगभग फ्लैट ट्रेड होते हुए नजर आ रहा है। सबसे पहले मैं न्यूज के ऊपर फोकस करना चाहूंगा। न्यूज की जो इजराइल की न्यूज है उसके बेस के ऊपर क्या क्रूड में मूवमेंट देखने को मिल सकता है, तो आपको बताना चाहूंगा जो crude oil में जो गिरावट निकल के आ रहा है वो ऑलरेडी हो चुका है। कैसे कि तो देखो यहाँ पे 8000 के आसपास इसने हाई किया था, 8000 हाई करने के बाद लगभग लगभग 6800 के आसपास इसने लो किया था। अभी जो देखोगे तो यहाँ से जो रैली चली है इसके परसेंटेज वाइज देखोगे तो कितने परसेंट की करेक्शन हो चुकी है। तो ये जो रैली निकल के आ रही थी फोर्टी टू परसेंट की निकल के आ रही थी। जब 42% के बाद चलने के बाद एक करेक्शन तो बनता ही है। तो यहाँ पे जो करेक्शन देखने को मिल रहा है वो यहाँ पे 42% चलने के बाद ऑलमोस्ट ये जो करेक्शन निकल के आ रहा है वो 13 से लेकर 14% निकल के आ रहा है। मतलब ये जो करेक्शन का देखने को मिल रहा है ऑलरेडी 40% के आसपास जो टॉप से देखोगे तो करेक्शन ऑलरेडी हो चुका है। बात करेंगे यहाँ से न्यूज बेस के ऊपर, तो इजराइल की जो न्यूज़ है, जो मार की न्यूज़ है, उसके बेस के ऊपर देखोगे तो मेरे हिसाब से क्रूड के प्राइस ऊपर ही जाने चाहिए। उसके पहले भी देखोगे जब भी वार होता है तो crude oil हमेशा अपसाइड जाता है, क्योंकि डिमांड यहाँ पे और सप्लाई में बहुत ज़्यादा चेन में फ़र्क आता है। तो पिछले वाला जो देखोगे तो अमेरिकन और ये जो यूक्रेन और रशिया का जो वार चला था और यूएस यहाँ पे इन्वॉल्व था, उसकी वजह से देखोगे तो crude oil आपको और एनजी आपको अपसाइड जाते हुए देखने को मिला था और सिल्वर और गोल्ड आपको डाउन साइड आते हुए देखने को मिला था। तो न्यूज के बेस के ऊपर आप ट्रेड कर रहे होंगे तो मेरे हिसाब से आपको क्या करना चाहिए, बाई की ही पोजीशन प्रेफर करना चाहिए। ये हो गया न्यूज बेस। अभी हम टेक्निकली देखेंगे कि टेक्निकली आने वाले दिनों में क्या लेवल्स बनते हैं। तो सबसे बड़ा सपोर्ट निकल के आ रहा है 5500 के आसपास। जब भी इसने 5500 के आसपास लो किया उसके बाद आपको देखना चाहिए कम से कम इसने यहाँ से तीन चार बार इसको लो को टच किया, उसके बाद इसको ब्रेकडाउन नहीं किया। इसको मैं कलर कर देता हूँ चेंज, इसको रेड कर दिया। इस लाइन को आप फोकस कर लीजिए पाँच 600 का एक रेंज निकल के आ रहा है। इस रेंज में देखोगे तो एक दो तीन चार पाँच, फाइव टाइम्स ऐसे हुआ जिसने फाइव सिक्स डबल जीरो को लेवल्स को टच किया, लेकिन इसको ब्रेक डाउन नहीं किया। तो ये जो लेवल्स निकल के आ रहा है वो बहुत ही स्ट्रांग सपोर्ट का निकल के आ रहा है। उसके बाद क्या हुआ, बढ़िया से रैली मिली और एक लो किया लगभग लगभग 6400 के आसपास। तो जब 6400 का लो किया तो इस लेवल के आसपास काफ़ी सस्टेन किया और अपने प्रीवियस हाई को इसने ब्रेकआउट किया। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद देखोगे तो ये जो लेवल्स निकल के आ रहा है वो क्या है, अभी रेजिस्टेंस का काम कर रहा था ये वाला। अभी रेजिस्टेंस को इसने ब्रेकआउट किया, ब्रेकआउट के बाद क्या एक नीचे की तरफ आया, बिल्कुल अभी इस वाले रेजिस्टेंस के पास अभी ट्रेड हो रहा है। तो ये जो रेजिस्टेंस था प्रीवियस जो अभी ब्रेकआउट हो चुका है, और जब रेजिस्टेंस ब्रेकआउट होते हैं तो वो क्या काम करते हैं, सपोर्ट का काम करते हैं। तो अभी ये जो crude oil का लेवल्स निकल के आ रहा है बिल्कुल सपोर्ट ले चुका है ये, और बढ़िया से एक बुलिश कैंडल कल के ट्रेडिंग सेशन में आपको देखने को मिल चुका है। तो आने वाले दिनों में मेरे हिसाब से देखो यहाँ पे दो कॉम्बिनेशन बनता है, एक ट्रेंड लाइन सपोर्ट रेजिस्टेंस बनता है और एक हॉरिजॉन्टल सपोर्ट रेजिस्टेंस के ऊपर ट्रेड कर रहा है। तो अभी यहाँ से कोई फ्रेश बाय करना चाहते वो किस लेवल पे बाय करना चाहिए और स्टॉप लॉस क्या लगाना चाहिए वो क्लियर कट यहाँ पे बताने की कोशिश करूंगा। आ, रही बात ये जो टेक्निकल एनालिसिस बता रहा हूँ, कम से कम आपका दो से लेकर तीन हफ्ते का कोई प्लान है तभी ये काफ़ी प्रॉफिटेबल रहेगा। और इन द केस मार्केट इसके अपोजिट जाता है तो आप प्रॉपर स्टॉप लॉस के साथ भी ट्रेड ले सकते हो, और स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड नहीं लेना चाहते, इन द केस आपकी पोजीशन फंस गई है, एम मार्जिन पे करने में कोई भी इशू आ रहा है तो आप मुझे व्हाट्सअप कर लीजिए, या आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करोगे तो वहाँ पे मैं अपडेट भेजता रहता हूँ। इन द केस मार्केट का ट्रेंड सडनली चेंज होता है, क्योंकि ये यूट्यूब चैनल के ऊपर वीडियो डाल रहा होता है, ये दो तीन दिन बाद देखते हैं काफ़ी लोग, उसके पहले काफ़ी चेंजेस आ जाते हैं, तो वो उसका मैं टेलीग्राम चैनल पे अपडेट भेजता हूँ, तो वो भी आप ज्वाइन कर सकते हो, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। बात करेंगे अभी सेवन टू फाइव जीरो के आपको ऊपर बाई करना चाहिए। क्यों बाई करना चाहिए? क्योंकि जो करेक्शन देखने को मिल चुकी है वो ऑलरेडी हो चुकी है। अभी यहाँ से बाई कर लीजिए सेवन टू फाइव जीरो के ऊपर। ये सेवन टू फाइव जीरो के ऊपर बाई की पोजीशन बनाते हो तो स्टॉप लॉस रहेगा यहाँ पे सेवन जीरो फाइव जीरो का, ऑलमोस्ट ये दो सौ पॉइंट का स्टॉप लॉस रहेगा। मतलब सिंगल लॉट में काम करते हो तो ये जो स्टॉप लॉस रहेगा ये बीस हज़ार पॉइंट, बीस हज़ार रुपये का स्टॉप लॉस रहेगा। और टारगेट में हम यहाँ से अपसाइड डबल लेके चलते हैं, तो डबल मतलब यहाँ से हम सेवन टू फाइव जीरो का यहाँ से बाई करते हैं तो नेक्स्ट टारगेट यहाँ से दो सौ पॉइंट, तो सेवन फाइव डबल जीरो का हम फर्स्ट टारगेट लेके चलेंगे और सेवन सेवन फाइव जीरो का हम डबल टारगेट लेके चलेंगे। तो फर्स्ट टारगेट ये रहेगा और सेकंड टारगेट ये रहेगा। स्टॉप लॉस रहेगा सेवन जीरो फाइव जीरो का, इसके नीचे सस्टेन करता है तो बिल्कुल आप स्टॉप लॉस के साथ पोजीशन एग्जिट कर लीजिए, और स्टॉप लॉस के साथ एग्जिट नहीं करना चाहते हो तो वेट कर लीजिए, ये पोजीशन आपकी बाई साइड रहती है तो same to same as usual रख लीजिए। इन द केस मार्केट जैसे ट्रेंड अभी अगेन वो यहाँ से रिवर्स हो जाएगा तो आपके टारगेट मिल जाएंगे। तो इस लेवल पे हम सेल की पोजीशन प्रेफर नहीं करेंगे, बाई की पोजीशन प्रेफर करेंगे। इस ब्रेकआउट के ऊपर बाई कर लीजिए।
स्टॉप लॉस लगाना है तो सेवन जीरो फाइव जीरो का स्टॉप लॉस लगा सकते हो। अभी सबसे इंपॉर्टेंट है कि किसी ने आठ हज़ार या सात हज़ार पाँच सौ के और सात हज़ार छः सौ के लेवल्स पे किसी ने बाई की पोजीशन बनाई होंगी, वो क्या एवरेज कर सकते हैं क्या? तो देखो सेवन टू फाइव जीरो के ऊपर ये सस्टेन करता है तो बिल्कुल एवरेज कर लीजिए। ये एवरेज आपके लिए ऊपर जाता है तो बाइंग अपॉर्चुनिटी है, बिल्कुल टारगेट आपको इजीली मिल जाएंगे। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट है किसी ने सिक्स एट डबल जीरो के लेवल्स के आसपास किसी ने सेल किया होगा तो ऐड मत करिए, सेल जैसे के वैसे एज यूजुअल रहने दीजिए। और स्टॉप लॉस लगाना चाहते हो तो seven seven zero, seven two five zero का स्टॉप लॉस के साथ आप सेल साइड पोजीशन होल्ड करिए। ये लेवल्स ट्रिगर होता है तो सेल की पोजीशन आपको क्या करना है, एग्जिट करना है, फिर आपको सेल के ऊपर बैठना नहीं है, अपनी पोजीशन स्क्वायर ऑफ कर देनी है। डॉलर्स का भी एनालिसिस करेंगे। डॉलर इंडेक्स में देखोगे तो बढ़िया एक ब्रेकआउट यहाँ पे देखने को मिल चुका है। 87 के ऊपर ये सस्टेन करता है, अगेन ब्रेकआउट करता है, इसके ऊपर सस्टेन करता है, कम से कम एक घंटा सिक्सटी मिनट कैंडल क्लोज देता है तो बिल्कुल यहाँ पे बाई की पोजीशन प्रेफर कर सकते हो। स्टॉप लॉस लगाना है तो 85 का स्टॉप लॉस लगा दीजिए, दो डॉलर का स्टॉप लॉस रहेगा। टारगेट भी यहाँ पे आने वाले दिनों में मेरे हिसाब से कम से कम 92 डॉलर तक देखने को मिलेंगे। तो पहला टारगेट क्या रहेगा, 90 डॉलर का रहेगा और सेकंड टारगेट 92 डॉलर का रहेगा। इस लेवल पे सेल की पोजीशन बिल्कुल प्रेफर नहीं है। In the case risky trade लेना चाहते हो तो 85 डॉलर्स के नीचे आप सेल की पोजीशन प्रेफर कर सकते हो और डाउन साइड में टारगेट आपको 82 डॉलर तक भी देखने को मिल सकते हैं। तो छोटा मोटा ट्रेड लेना है, रिस्की ट्रेड लेना चाहते हो तो एटी फोर फाइव डॉलर के नीचे, एटी फाइव डॉलर के नीचे सेल पोजीशन प्रेफर कर सकते हो। और जो ऑलरेडी सेल के ऊपर बने हैं वो आपके लिए 87 का स्टॉप लॉस लगा दीजिए। इसके नीचे, इसके ऊपर ये सस्टेन करता है तो आपको सेल की पोजीशन एग्जिट करना है, फिर आपको सेल के ऊपर नहीं बैठना है और इसके ऊपर आपको बाई की ही पोजीशन प्रेफर करना चाहिए। प्रॉपर स्टॉप लॉस लगाना चाहते हो तो स्टॉप लॉस के साथ भी अपनी पोजीशन स्क्वायर ऑफ कर सकते हो। तो ये एनालिसिस रहेगा आने वाले दिनों में क्रूड डॉलर इंडेक्स में। डॉलर्स का भी मैं लेवल्स प्रोवाइड कराता हूँ, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, बिल्कुल टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। डॉलर में फायदा यह है कि वहाँ पे ट्वेंटी फोर आवर ट्रेडिंग होता है और विदाउट एक्सपायरी से ट्रेड होता है और बिल्कुल आप लोवेस्ट मार्जिन के साथ मतलब एक हज़ार रुपये से भी आप ट्रेडिंग स्टार्ट कर सकते हो। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन दे दूंगा या टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करोगे तो वहाँ पे भी लिंक मैं प्रोवाइड कराता हूँ। विद इन फाइव मिनट्स के अंदर अकाउंट ओपन हो जाएगा, बिल्कुल आप लाइव ट्रेडिंग कर सकते हो। मिलते हैं नए वीडियो टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।